Hello student, welcome to my channel innovationwifistudy। आज अपन शुरू करेंगे एक्सरसाइज वन पॉइंट का 11 नंबर एग्जाम्पल। अब देखिएगा इस एग्जाम्पल में हमें क्या दिया गया है भी संख्या रेखा पर पांच दशमलव स्थानों तक अर्थात पांच पॉइंट तीन सात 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 तक, यानी ये सात सात रिपीट हो रहा है तो यानी इस पे सात पे हम बार भी लगा सकते हैं। बार का मीन्स है ये जो प्रत्येक बार क्या रिपीट होता जाएगा, का निरूपण करें। अब हमारे पास में ये आपको लाइन दिखाई दे रही होगी, ये हमें संख्या रेखा खींचनी है सबसे पहले, ठीक है, इस प्रकार से एरो लगा के। अब ये फाइव पॉइंट आपके स्टार्टिंग में देखो five point three seven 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 seven, यानी ये बार बार रिपीट हो रहा है। इसका मीन्स क्या है, ये जो वैल्यू है वो किस किस के बीच में है, पांच से बड़ी है और छह से क्या रहेगी, ये हमेशा ही छोटी रहेगी। कितनी ही बार आप सात लिखो, आ, ये वैल्यूज क्या है, आ, सबसे पहले आप लिखोगे ये वैल्यू आपके पास में जो भी है, इसको सात पे चलो आपने बार लगा रखा है, ये वैल्यू सात पे बार लगा रखा है, तीन पॉइंट, अ, पाँच पॉइंट तीन सात बार का मान पाँच व छः के बीच में है, ये कंडीशन होगी भी इसके पांच और छह के बीच में है, तो यहां से हमारे पास में ये हमारे पास में क्या होगा, पांच होगा, और ये हमारे पास में क्या होगा, छह होगा, पांच और छह के बीच में है। अब देखो यहाँ पे एक आएगा पांच पॉइंट एक, पांच पॉइंट दो, पांच पॉइंट तीन, पांच पॉइंट चार, पांच पॉइंट पाँच, पांच पॉइंट छः, पांच पॉइंट सात, पांच पॉइंट आठ, और ये हमारे पास में पाँच पॉइंट नौ और पाँच पॉइंट दस, तो हमारे पास में ये कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो इसको लिखेंगे जैसे पाँच पॉइंट एक लिख दिया, इसको लिखोगे पाँच पॉइंट दो, ये लिखोगे पाँच पॉइंट तीन, पाँच पॉइंट चार, पाँच पॉइंट पाँच, इसके बीच में बीच में पाँच और छः के बीच में नौ लाइन बनानी है आपको, ठीक है। पाँच पॉइंट पाँच, ये आपके पास में पाँच पॉइंट छः, पाँच पॉइंट सात, पाँच पॉइंट आठ और ये पाँच पॉइंट नौ और पाँच पॉइंट दस हमारे पास में छः। अब देखो ये हमारे पास में है पाँच पॉइंट तीन सात है। अब देखो पाँच पॉइंट तीन ये रहा और पाँच पॉइंट तीन सात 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 यानी रिपीट होता जाता है, तो हमारे पास में पाँच पॉइंट चार। अब देखो ये वैल्यूज किस किस के बीच में है, ये हमारे पास में वैल्यूज देखो किसके बीच में आ गई, यहाँ से पाँच पॉइंट तीन और पाँच पॉइंट पाँच पॉइंट तीन और पाँच पॉइंट चार के बीच में वैल्यूज आ गई ना, यहाँ पे आएगी, बीच में वैल्यू आएगी। अब ये वैल्यू उठाएंगे कौन कौन सी, हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन और पाँच पॉइंट चार। आगे की जो कंडीशन रहेगी वो किस पे रहेगी, जैसे ये, ये वैल्यूज है हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन है और ये हमारे पास में किसके बीच में है, पाँच पॉइंट चार के बीच में है। अब हमारे पास में जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये हमारे पास में नौ। तो अभी ये हम, हमारे पास में क्या हो जाएगा, पाँच पॉइंट तीन एक, पाँच पॉइंट तीन दो, ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन तीन, ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन चार, ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन पाँच, ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन छः, ये हमारे पास में देखो पाँच पॉइंट तीन सात, ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन आठ और ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन नौ और पाँच पॉइंट तीन दस हमारे पास में पाँच पॉइंट चार हो जाएगा। अब ये वैल्यू किसके बीच में आएगी, चेक करो। हमारे पास में है पाँच पॉइंट तीन सात सात, तो पाँच पॉइंट तीन सात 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 रिपीट होता जाता है, तो पाँच पॉइंट तीन सात से तो बड़ी है ना, देख सकते हैं भी पाँच पॉइंट तीन सात और पाँच पॉइंट तीन आठ से बड़ी है, पाँच पॉइंट तीन आठ से छोटी, पाँच पॉइंट तीन सात से बड़ी, यानी ये दोनों, ये संख्या इन दोनों के बीच में आएगी। तो इन दोनों के बीच में आएगी तो अपन ये संख्या उठाएंगे दोनों। जैसे यहाँ पे स्टार्टिंग में हमारे पास में आएगा पाँच पॉइंट तीन सात और यहाँ हमारे पास में है पाँच पॉइंट तीन आठ। अब हमारे पास में बीच में वही दस लाइनें, नौ लाइन बनानी है, one two three four five six seven eight और ये नाइन। तो हमारे पास में इसको क्या लिखेंगे, पाँच पॉइंट तीन सात एक, पाँच पॉइंट तीन सात दो, ये पाँच पॉइंट तीन सात तीन, ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात चार, ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात पाँच, ये हो जाएगा पाँच पॉइंट तीन तीन सात छः, पाँच पॉइंट तीन सात सात, पाँच पॉइंट तीन सात आठ, ये आएगा पाँच पॉइंट तीन सात नौ और ये हमारे पास में दस यानी तीन पॉइंट पाँच पॉइंट तीन आठ आ जाएगा। अब देखो किसके बीच में है ये वैल्यू, यहाँ से हमारे पास में किसके बीच में आएगी, पाँच पॉइंट तीन सात सात है तो सात सात से बड़ा है और तीन पॉइंट सात आठ से पाँच पॉइंट तीन सात आठ से छोटा है। तो हमारे पास में ये आएगा पाँच पॉइंट तीन सात सात से तो बड़ी वैल्यू आएगी और ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात आठ से छोटी है ना, आठ तो कभी आएगा नहीं इसमें, आठ से तो छोटी रहेगी और सात सात आता जाएगा तो दो सात एक तीन सात आ जाएगा तो ये इसे बड़ी हो जाएगी, तो यानी सात रिपीट हो रहा है। तो अब चलें, यानी ये स्टार्टिंग में उठाएंगे वैल्यूज पाँच पॉइंट तीन सात सात और पाँच पॉइंट तीन आठ आठ और दशमलव के पांच अंकों तक, ठीक है, पांच स्थानों तक हमें ज्ञात करना है। तो चलिएगा नेक्स्ट पे, ये हमारे पास में नेक्स्ट है। तो हमारे पास में कितना आया था, यहाँ से फर्स्ट नंबर हमारे पास में आएगा पाँच पॉइंट तीन सात सात और ये लास्ट नंबर आया था हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात आठ है क्या, सात आठ। एक बार चेक कर लेते हैं पीछे जाके क्या होगा, पाँच पॉइंट तीन सात सात और पाँच पॉइंट तीन सात आठ, ठीक है। अब यहां से हमारे पास में वही एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ और ये नौ, तो ये हमारे पास में क्या होगा पाँच पॉइंट तीन सात सात, ये पाँच पॉइंट तीन सात सात एक, ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात सात दो, ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात सात तीन, ये हमारे पास में पाँच पॉइंट, ये हमारे पास में क्या आ जाएगा पाँच पॉइंट तीन सात सात चार, ये हमारे पास में होगा पाँच पॉइंट तीन सात सात पाँच और ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात सात छः और ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात सात और ये सात और ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात सात आठ और ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात सात नौ। अब ये चेक करो भी पाँच पॉइंट तीन सात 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 रिपीट हो जाता है, आठ उसमें आएगा नहीं, तो ये नंबर किसके बीच में आएगा, किसके बीच में आएगा? देखो दो संख्याएं आ गई यहाँ से, उन दोनों के बीच में है, तो पाँच पॉइंट तीन सात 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 और ये आठ है, इसके बीच में आएगा। अब ये दो नंबर उठाएंगे, शुरू के और लास्ट के, उठा लो, इन दोनों के बीच में है हमारे पास में। जैसे हमारे पास में ये आ गया पाँच पॉइंट तीन सात सात और सात, यानी पॉइंट के बाद में चार अंक तक आ गया। और ये हमारे पास में हो जाएगा पाँच पॉइंट तीन सात सात और ये हमारे पास में आठ है। तो ये नौ लाइन यहाँ से हमारे पास में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, ये थोड़ा सा गैप सही रखना है, ठीक है, गैप सेम होना चाहिए इनके बीच में। ये हमारे पास में जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ। तो ये हमारे पास में क्या बनेगा, ये हमारे पास में बनेगा पाँच पॉइंट तीन सात सात और सात एक। ये हमारे पास में बनेगा पाँच पॉइंट तीन सात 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 दो। ये हमारे पास में बनेगा पाँच पॉइंट तीन सात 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 तीन। ये बनेगा हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात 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 चार। ये बनेगा पाँच पॉइंट तीन सात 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 पाँच। ये बनेगा हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात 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 छः। ये बनेगा पाँच पॉइंट तीन सात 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 और ये बनेगा हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात सात सात। यहाँ पे कितनी लाइनें हो गई, एक मिस कर दिया गया यहाँ पे। अब देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ही है, एक और करनी है बीच में, ठीक है। तो यहाँ से इसको इरेज कर देता हूँ मैं इन दोनों लाइनों को, ठीक है, नौ करनी है बीच में, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास में छः, ये हमारे पास में सात, ये हमारे पास में आठ और ये हमारे पास में नौ। तो ये हमारे पास में कितना आ जाएगा, पाँच पॉइंट तीन सात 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 सात। ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात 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 आठ और ये हमारे पास में पाँच पॉइंट तीन सात सात और सात और ये आपको है नौ, ठीक है। इस प्रकार से। अब देखो पॉइंट के बाद में देखो कितने अंक आ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच, पांच अंक आ रहे हैं, यानी दशमलव के बाद में पांच स्थानों तक। अब ये नंबर कौन सा हो जाएगा, लास्ट नंबर हमारे पास में लास्ट नंबर ये हो जाएगा, यानी ये नंबर है हमारे पास लास्ट, यानी पांच पॉइंट ये नंबर होगा जो कि संख्या रेखा पे हमें दर्शाना था, दशमलव के बाद में पांच पॉइंट तक। क्लियर है? इस प्रकार से क्वेश्चन को करना है। ये हमारे पास में इसका लास्ट रिजल्ट आएगा। अगर आपको छह दशमलव के बाद में छह स्थानों तक बोले तो एक लाइन और बनानी है, और ये किसके बीच में आएगा, ये इसके बीच में आ जाएगा। दोनों को उठाएंगे, नंबर लेंगे फर्स्ट और लास्ट, उसके बीच में पूरी कंप्लीट नौ लाइन बनानी है हमें, नाइन, ठीक है। और न तो पूरी दस करनी है, न आठ करनी है, ठीक है, पूरी नौ बनानी है। अब इसके बीच में ये हमारे पास में लास्ट तक वैल्यूज आ गई। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा अच्छे तरीके से। इसी प्रकार से हम exercise-1.4 करने वाले हैं, तो उसमें हमारे पास में यहाँ से आप देख लीजिएगा, ये तो एग्जाम्पल था हमारे पास में 1.4 का। इसमें 1.4 एक्सरसाइज में दो क्वेश्चन है, वो भी अब नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट करेंगे। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया तो वो आप आसानी से कर पाओगे, और यही हमें निरूपित करना था, ठीक है। और पाँच दशमलव के, दशमलव के बाद में पांच स्थानों तक। तो ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।